म्यूचुअल फंड में सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान यानी एस I P के जरिए निवेश को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के रूप में देखा जाता है। लॉन्ग टर्म में एस I P के अनुशासित तरीके से जारी रखकर आप कई वित्तीय लक्ष्य पूरे किए जा सकते हैं। अगर आपको इसे लेकर जरा भी संदेह है तो आप इक्विटी म्यूचुअल फंड में लंबी अवधि में मिलने वाले रिटर्न को चेक कर सकते हैं। बाजार में ऐसे कई स्कीम है जो लंबे समय से हाई रिटर्न देती चली आ रही है। हमने यहाँ ऐसे पांच बेस्ट स्कीम के बारे में जानकारी देने वाला हूँ जो पंद्रह साल में एस I P या लमसम निवेश पर अच्छा खासा रिटर्न अपने इन्वेस्टरों को बनाकर दिया है। म्यूचुअल फंड एस I P के जरिए निवेश करने वाले की भागीदारी इसी वजह से लगातार बढ़ रही है क्योंकि इसमें हाई रिटर्न हासिल हो रहा है। सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान में निवेश एक साथ रकम लगाने के बजाय मंथली बेसिस पर अलग अलग किस्तों में निवेश कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड मार्केट में एक ऐसी स्कीम है जिन्होंने बीते पंद्रह साल में बीस फीसदी से बाईस फीसदी एनुअल रिटर्न दिया है। इसका मतलब यह हुआ कि इनमें दस हजार मंथली एस I P करने वाले करोड़पति बन गए, जबकि उनका कुल निवेश अठारह दशमलव पचास लाख रुपया ही हुआ था। D S P small cap fund ने बीते पंद्रह साल में एस I P करने वालों को एनुअल बाईस दशमलव उनचालीस फीसदी का रिटर्न दिया है। वहीं लमसम निवेश पर पंद्रह साल में बाईस दशमलव उनतीस फीसदी का एनुअल रिटर्न दिया है। अगर कैलकुलेटर के द्वारा जानकारी किया जाए तो इसमें कुल पंद्रह साल में निवेश अठारह लाख पचास हजार रुपया हुआ है। पंद्रह साल में एस I P का कुल वैल्यू एक करोड़ अट्ठाईस लाख चौंतीस हजार चार सौ चौदह रुपए रिटर्न मिला है। एक और ऐसा म्यूचुअल फंड है जो S B I consumption opportunity fund है। S B I consumption opportunity fund जो बीते पंद्रह साल में एस I P करने वाले को एनुअल बीस दशमलव जीरो सात फीसदी का रिटर्न दिया है। वहीं लमसम निवेश पे पंद्रह साल में इक्कीस दशमलव बासठ फीसदी का एनुअल रिटर्न दिया है। अगर कैलकुलेटर की सहायता से जाना जाए तो पंद्रह साल में एस I P के जरिए एनुअल रिटर्न अगर बीस दशमलव जीरो सात प्रतिशत देता है तो इसमें कुल इन्वेस्टमेंट राशि अठारह दशमलव पचास लाख रुपया होता है और कुल रिटर्न एक करोड़ तीन लाख बिरानवे हजार सात सौ सत्तासी रुपए मिलता है। अब है H D F C mid cap opportunity fund. H D F C mid cap opportunity fund ने बीते पंद्रह साल में एस I P करने वाले को एनुअल इक्कीस दशमलव अड़सठ फीसदी का रिटर्न दिया है। वहीं लमसम निवेश करने पर पंद्रह साल में इक्कीस दशमलव छियालीस प्रतिशत का एनुअल रिटर्न बनाकर दिया है। अब आ जाते हैं I C I C I Prudential Technology Fund. I C I C I Prudential Technology Fund ने बीते पंद्रह साल में एस I P करने वाले को एनुअल इक्कीस दशमलव तैंतालीस प्रतिशत का रिटर्न दिया है। वहीं लमसम करने वाले को पंद्रह साल में इक्कीस दशमलव चौबीस प्रतिशत का एनुअल रिटर्न अपने इन्वेस्टरों को दिया है। edelweiss mid cap fund ने बीते पंद्रह साल में एस I P करने वाले को एनुअल बाईस दशमलव सत्तर प्रतिशत का रिटर्न दिया है। वहीं लमसम निवेश पर पंद्रह साल में इक्कीस दशमलव सोलह प्रतिशत का एनुअल रिटर्न दिया है।